हेलो एवरीवन, आज की कक्षा में हम एंजॉय करेंगे एक इंटरेस्टिंग स्टोरी the fight नाम से, और ये कहानी है it's happen book के क्लास 8 से। और इस कहानी के अंदर जो राइटर है इस कहानी के Ruskin Bond, उन्होंने लिखा है रंजी नाम के बॉय के बारे में। उनके फादर एक सर्टेन विलेज से ट्रांसफ़र होकर आते हैं, सेमी हिल स्टेशन है जहाँ पर राजपुर नाम से एक जगह है, वहाँ पर आते हैं। और रंजी क्योंकि वहाँ पर नया आया है तो उसके कोई फ्रेंड्स वगैरह होते नहीं है वहाँ उस जगह के ऊपर, तो वहाँ पर वो ऐसे ही घूमता रहता है, प्राकृतिक दृश्यों का आनंद लेता है। तो इस घूमने के दौरान उसे एक जो है पूल जो है वो वहाँ पर मिलता है सेमी हिल स्टेशन के अंदर। तो उस पूल के अंदर जो पानी है वो काफ़ी क्लियर होता है। उसके गांव के अंदर जो पॉन्ड्स होते हैं छोटे छोटे, तो मड्डी होते हैं काफ़ी, उसके अंदर जो बफेलोज है वो बात करती है साथ के अंदर, तो पानी काफ़ी गंदा होता है। तो रंजी को एक पूल जो है वो काफ़ी पसंद आता है। तो रंजी उसके पानी के अंदर एंजॉय करता है, स्विमिंग करता है। लेकिन तभी एक दूसरा लड़का जो है वो आकर के इंटरप्ट कर देता है उसको, और वो कहता है कि ये पूल मेरा है, आप यहाँ पर नहीं आए। लेकिन रंजी जो है वो डटकर मुकाबला करता है, वो भी कहता है कि ये नेचुरल है और इसके ऊपर सबका अधिकार है। लेकिन वो लड़का जो है वो रंजी के साथ में उलझ पड़ता है। इसी दौरान दोनों की लड़ाई हो जाती है और जो उनका फर्स्ट राउंड जो होता है वो ड्रॉ रहता है। लेकिन उसके बाद जो सेकंड राउंड होता है नेक्स्ट डे को, उसके अंदर कुछ ऐसा घटनाक्रम होता है कि दोनों आपस में फ्रेंड बन जाते हैं। तो इस कहानी को हम पढ़ेंगे और एंजॉय करेंगे। The fight, fight means होती है लड़ाई। रंजी डिस्कवर, डिस्कवर होता है खोज करना, तलाश करना। रंजी डिस्कवर करता है एक पूल को एक फॉरेस्ट के अंदर और प्लंग करता है। प्लंग होता है गोता लगाना। रंजी को घूमते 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 हुए एक पूल जो है वहाँ पर मिलता है और वो उसके अंदर गोता लगाता है और उसके अंदर स्विमिंग करता है, यानी कि। और there is a serious trouble, वहाँ पर एक सीरियस गंभीर समस्या हो जाती है। ट्रबल मतलब समस्या हो जाती है between him and someone else, किसी अन्य के बीच में। और who has right, कि उन दोनों में से किसका राइट मीन्स होता है अधिकार, कि किसका अधिकार है पूल के ऊपर। ए फाइट एंस्यूज, और इसी प्रकार से एक जो लड़ाई जो है वो एंस्यूज हो जाती है, जारी हो जाती है, यानी कि the first round ends in a draw, और जो इस लड़ाई का जो पहला राउंड है वो ड्रॉ हो जाता है। ड्रॉ मतलब कोई नतीजा नहीं निकलता है, दोनों जो फाइटर है वो किसी भी नतीजे पर नहीं पहुंचते हैं। Ranji had been less than a month, अब यहाँ से स्टोरी जो स्टार्ट है कि रंजी को राजपुर नाम के गांव के अंदर आए हुए लेस देन ए मंथ, एक महीने से थोड़ा कम समय हुआ है। और वहाँ पर वो डिस्कवर करता है, खोजता है एक पूल इन the forest, जंगल के अंदर। It was the height of summer, height मतलब सबसे ऊंचे चरम पर था जो समर है, समर मतलब ग्रीष्म ऋतु जो है वो अपने चरम पर थी, यानी बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही थी। और रंजीत को घूमते घूमते जो एक पूल है वो फॉरेस्ट में मिलता है।
And his school had not yet open, उसका विद्यालय जो है वो भी अभी नहीं खुले थे क्योंकि समर वेकेशन चल रही थी स्कूल्स के अंदर। And having as yet made no friends in the semi hill. Semi hill hill station होते हैं बड़े, जो जहाँ पर बहुत सारी पहाड़ियाँ होती है, और सेमी हिल मतलब कुछ पहाड़ियाँ थी, कुछ समतल मैदान थे, सेमी हिल स्टेशन था, आधा हिल स्टेशन था वहाँ पर, semi hill station. He wandered, वो इधर उधर उस हिल स्टेशन के अंदर वांडरिंग करता, वांडरिंग होता है घूमना, इधर उधर भटकते रहना। अबाउट ए गुड डील, अच्छी खासी डील मतलब होता है मात्रा में, अच्छी खासी मात्रा में वो इधर उधर घूमता रहता था। Himself into the hills and forest, जंगल के अंदर, पहाड़ियों के अंदर, that stretched, जो कि फैले हुए थे, स्ट्रेच मीन्स होता है फैले हुए थे। तो रंजी जो है वो खाली था बिल्कुल, उसके कोई फ्रेंड्स नहीं थे, तो वो सर्च करता रहता, घूमता रहता उन पहाड़ियों के अंदर जो फैले हुए थे। इंटरमिनेबली, इंटरमिनेबली होता है बहुत असीम, बहुत दूरी तक, यानी कि इंटरमिनेबली बहुत दूरी तक फैली हुई थी ये पहाड़ियाँ जो है। On all side of the town, जो टाउन था, कस्बा जो था, टाउन मीन्स कस्बा, कस्बे के चारों ओर ये पहाड़ियाँ जो वो काफ़ी दूर दूर तक फैली हुई थी। It was hot, very hot, वास्तव में मौसम जो है वो बहुत गर्म था, और that time of the year, साल के उस समय में मौसम काफ़ी गर्म था, और रंजी जो है वो वॉक चल रहा था। तो रंजी यूं ही घूमते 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 एक दिन जो वो जा रहा था कहीं पर, अपनी उसने क्या पहन रखी थी, वेस्ट पहन रखी थी। वेस्ट होती है बनियान, जो गंजी बनियान ऊपर पहनते हैं अपने, और शॉर्ट्स जो चड्डे टाइप में छोटी निकर होती है उसको पहनते हैं शॉर्ट्स। तो उसने शॉर्ट्स और बनियान जो है वो पहन रखे थे। His brown feet, उसके भूरे कलर के जो पैर थे वाइट वाइट हो चुके थे, बिल्कुल वाइट हो चुके थे। विद चौकी, चौकी मतलब चौक के जैसी सफ़ेद मिट्टी जो नीचे थी उसके डस्ट से, that flew from the ground, जो कि बिल्कुल सूखी पड़ चुकी थी क्योंकि उनमें नमी नहीं थी, बरसात हुई नहीं थी, तो मिट्टी जो उड़ रही थी उसके पैरों से, और उसके पैर जो है वो चौक के जैसे सफ़ेद हो गए थे। The earth was parched, पूरी पृथ्वी जो है वो ऐसे लग रही थी जैसे कि सूरज की गर्मी से जो है वो क्या हो गई थी, पार्च मतलब होता है झुलस गई थी। The grass brown, और पूरा घास जो है वो पानी की कमी के कारण ब्राउन पड़ चुका था। The tree listless, और पूरे जो पेड़ जो थे आसपास के वो बिल्कुल क्या थे, बेचैन थे, एकदम से वेटिंग कर रहे थे, यानी कि उनको भी कोई यानी कि उम्मीद थी कि हार्डली स्टीरिंग, बिल्कुल मुश्किल से ही उनके अंदर किसी प्रकार का यानी उत्तेजना थी, स्टीरिंग मतलब उत्तेजना होना, बिल्कुल उदास हो चुके थे, बरसात की वेटिंग कर रहे थे। एक कूल विंड, विंड मतलब होता है हवा, ठंडी हवा के झोंके का, या रिफ्रेशिंग शावर, रिफ्रेशिंग ताज़ा करने वाले शावर ऑफ रेन। तो ये पेड़ पौधे और वनस्पति जो है वो भी इंतजार में थी कि कब ठंडी हवा का झोंका आए या बरसात जो वो शुरू हो जाए। It was on such a day, इसी एक दिन के अंदर, ए हॉट टायर्ड डे, एक बहुत ही गर्म और थका देने वाले दिन ने रंजी ने फाउंड अपने आप को पाया a pool in the forest. और रंजी जो है उसने पाया कि वहाँ पर एक पूल जो है वो मिला उसको फॉरेस्ट के अंदर। The water had a gentle translucency, और वहाँ पर जो पानी जो था वो क्या था, जेंटल मीन्स होता वेरी, बहुत ज़्यादा सुहावना, ट्रांसलूसेंसी होता पारदर्शिता, आर पार दिखना। तो पानी इतना साफ था कि बिल्कुल आर पार देखा जा सकता था, पानी बिल्कुल पारदर्शी था। And you could see the smooth round pebbles, और पानी इतना साफ था कि उसमें से आपको दिख सकते थे, स्मूथ मतलब एकदम से चिकने, राउंड गोल मटोल, पीबल मतलब होता है कंकड़, जो गोल मटोल कंकड़ जो झरनों के साथ में घूमते घूमते आते हैं तो वो गोल हो जाते हैं घिसने के कारण, तो ऐसे गोल मटोल कंकड़ जो है उसके पेंदे के अंदर दिखाई दे रहे थे, बॉटम के अंदर of the pool. A small stream, और एक छोटा सा झरना जो है, स्ट्रीम में होता है झरना जो है, इमर्ज होता है प्रकट होना, निकल रहा था from a cluster of rocks, cluster मतलब होता है गुच्छा, और एक छोटा सा झरना जो वो निकलता हुआ दिख रहा था एक गुच्छे में से, जो कि चट्टानों का गुच्छा था उसमें से, रॉक्स में से, और फीड कर रहा था यानी पानी भर रहा था किसके अंदर, उस पोल के अंदर। जो पूल था उसके अंदर पानी आ रहा था, कहाँ से, एक झरने से जो कि चट्टानों के गुच्छे में से यानी पहाड़ी में से निकल रहा था। ड्यूरिंग the monsoon, monsoon के दौरान this stream would be gushing torrent, और ऐसा रणजी ने महसूस किया कि अरे मानसून के दौरान ये तो स्ट्रीम जो है वुड बी गसिंग, गसिंग मतलब होता है बहुत ज़्यादा तेज गति से दौड़ना, टोरेंट मतलब बहाव, बहुत गति से तेज बहने वाले बहाव को रखता हुआ। अगर मानसून के दौरान तो यहाँ पर खूब सारा पानी का बहाव होता होगा, जो कि क्या करता था, कैस्केडिंग मतलब होता है झरना, जो नीचे की तरफ बहता है झरना, बहता हुआ झरना from down from the hills, कि पानी जो झरने के रूप में नीचे बहता है, तो मानसून के दौरान जब बरसात होती होगी तो यहाँ पर जो है पानी काफ़ी बढ़ जाता होगा। बट ड्यूरिंग the summer, लेकिन समर के दौरान it was barely a trickle, barely मतलब मुश्किल से, और एक ट्रिकल जो है वो भी दिखाई नहीं देती। ट्रिकल होता है हल्की परत, तो पानी की हल्की परत जो है वो भी दिखाई नहीं दे रही थी। मानसून के दौरान तो काफ़ी पानी आता होगा, झरना बहता होगा, लेकिन अब पानी की हल्की सी परत भी दिखाई दे रही थी, बिल्कुल कम पानी आ रहा था यानी कि। The rocks however held the water in the pool, और जो पूल था उसका पेंदा जो था वो क्या था, बिल्कुल पथरीला था, चट्टानी था। तो इसी कारण हावेवर मतलब यद्यपि, यद्यपि चट्टानों के अंदर जो चट्टानें थी पेंदे के अंदर पूल के, उसने पानी को रोक रखा था, क्योंकि कच्ची मिट्टी नहीं थी वो नीचे, और काफ़ी जो है पानी को रोकने वाले पत्थर जो उसके अंदर थे, हेल्ड उसने रोक रखा था, हेल्ड मतलब रोक रखा था वाटर को पूल के अंदर। And it did not dry up like pools in the plain, और इसी कारण ये तालाब जो वो ज़्यादा सूख नहीं रहा था जैसा कि पूल्स होते हैं प्लेन के अंदर। प्लेन होता है मैदान, जैसे मैदानों के अंदर प्लेन होते हैं तो उनका पेंदा जो मिट्टी का बना होता है तो वहाँ पर पानी जो वो नीचे रिस जाता है, लेकिन इसके अंदर पत्थर होने की वजह से पानी जो वो रुका हुआ था। When Ranji saw the pool, जब जैसे रंजी ने पूल को देखा, he did not hesitate, hesitate होता है हिचकिचाना, तो रंजी जो वो जरा सा भी नहीं हिचकिचाया गेट इनटू it, इसके अंदर जाने से। He had often gone swimming, क्योंकि अक्सर वो जो है वो स्विमिंग करना उसको बहुत ज़्यादा पसंद था। अलोन, अकेले भी वो स्विमिंग करता था और विद फ्रेंड्स, अपने दोस्तों के साथ में भी वो स्विमिंग किया करता था। When he had lived with his parents in a thirsty town, जब वो अपने माता पिता के साथ में रहता था। थर्स्टी मतलब प्यासे, टाउन के अंदर एक और कस्बा जो था, छोटा गांव, तो वहां पर वो रहता था, मिडल ऑफ राजपूताना। और वो कस्बा जहां से वो आए थे वो कहाँ था? राजपूताना के बीच के अंदर। राजपूताना राजस्थान को कहते हैं। तो राजपूताना का जो डिजर्ट था, डेजर्ट मतलब था रेगिस्तान, तो वहां से वो आए थे। तो वहां पर जो छोटा मोटा स्विमिंग पूल था तो वो काफ़ी यानी कि डिस्गास्टिंग था, एकदम से निराश कर देने वाला। There had known only sticky, वहाँ पर जो तालाब था, छोटा सा तालाब जो था वो क्या था? स्टिकी था बिल्कुल, यानी कि स्टिकी मतलब गंदा, बदबूदार, मड्डी, मड्डी मतलब होता है मिट्टी, कीचड़ से भरा हुआ पूल जो है। वेयर बफेलोज, और उन जो छोटे मोटे पॉन्ड्स थे, तालाब जो थे, उनके अंदर बफेलोज जब वो स्नान करती थी मनुष्य के साथ में, और वो क्या करती थी? वैलो करती थी। एंड वुमेन वॉश्ड, वैलो होता आनंद लेना, डुबकियाँ लगाना यानी गोते लगाना। और वुमेन जो है वहाँ पर क्लॉथ वॉश करती थी, महिलाएं कपड़े धोती थी और साथ में बफेलोज जो है वो नहाया करती थी उस तालाब के अंदर। तो वो पानी काफ़ी गंदा हो जाता था। और he had never seen pool like this, और रणजी ने इस तालाब के जैसा तालाब पहले कभी नहीं देखा था। सो क्लीन, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा साफ था और कोल्ड था, ठंडा भी था और इन्वाइटिंग भी था। और इसका पानी जब वो इन्वाइट कर रहा था रणजी को इसके अंदर गोता लगाने के लिए, स्विमिंग करने के लिए। He leapt into the water, और इस बात को सोच करके जो रणजी है वो तुरंत ही उसका मन ललचाया, और लिफ्ट मतलब होता गोता लगा देना, वो गोता लगाया उसने वाटर के अंदर। His limbs were supple, और उसके जो लिम्स जो थे वो बिल्कुल क्या थे, पतले थे, सपल थे, यानी कि बिल्कुल पतले थे। और उसके ऊपर फ्री फ्रॉम एनी फैट, यानी उसके लिम्स के ऊपर जो शरीर के अंग थे वो बिल्कुल पतले पतले थे और उनके ऊपर कोई फैट नहीं थी, फैट मतलब चर्बी ज़्यादा नहीं थी। एंड his dark body, और उसका डार्क जो शरीर जो गर्मी के कारण डार्क हो चुका था, बिल्कुल काला पड़ चुका था, वो ग्लिस्टन कर रहा था, चमक रहा था, यानी ग्लिस्टन मतलब चमक रहा था। तो पानी जो चमकता हुआ उसके शरीर पे पड़ रहा था, तो वो जो चमकते हुए पैचेस जो थे, पैचेस मतलब धब्बे, जो सूरज के धब्बे चमक रहे थे उसके शरीर के ऊपर, सनलिट, सनलिट मतलब सूरज की गर्मी से चमकता हुआ पानी। तो सूरज की गर्मी से चमकता हुआ पानी जब उसके शरीर पर, डार्क बॉडी पर पड़ रहा था, तो वो बिल्कुल चमकती हुई दिखाई दे रही थी। The next day, तो उस दिन रणजी जो उस पूल का काफी आनंद लेता है, लेकिन अगले दिन फिर से वो वहां पर पहुंचने का मन बना लेता है। The next day came again to quench his body, और अगले दिन वो फिर से आया है क्वेंच करने के लिए। क्वेंच होता है तर कर देना, भिगो देना, तर करने के लिए अपने बॉडी को कूल वाटर के अंदर of the forest pool. He was there for almost an hour, और वहां पर पहुंचे हुए उसको दूसरे दिन भी क्या एक घंटा लगभग वहां पर स्पेंड करता है वो, और स्लाइडिंग करता है, फिसलता है in and out from the limpid green water, और बिल्कुल साफ सुथरा, लिम्पिड मतलब साफ सुथरा, हरा हरा दिखने वाला जो पानी था उसके अंदर वो स्लाइड करता है, फिसलता है, कभी कभी गोते लगाता है और लाइंग करता है, लेइंग होता है लेटना, कभी बाहर जाके लेट जाता है। स्ट्रेच मतलब अपने शरीर को फैला देता है। Out on the smooth yellow rocks, smooth बिल्कुल साफ सुथरी चिकनी जो येलो कलर की चट्टानें थी, साइड के अंदर जो चट्टानें होती थी पीले कलर की, तो उनके ऊपर जाके कभी लेट जाता था। सैड जो छाया होती थी जहाँ पर किसकी, ब्रॉड लीव्ड चौड़ी चौड़ी पत्तियों वाला साल के जो वृक्ष थे, जो साल वृक्ष यहाँ पर दिखा रखा है, तो साल के वृक्ष जो वहां पर किनारे पर लगे हुए थे, तो वहां पर साल के वृक्ष के नीचे वो लेट जाता था। तो घंटा भर दूसरे दिन भी उसने आनंद लिया। तो it was while he lay, और इसी दौरान, वाइल मतलब के दौरान जब वो लेटा हुआ था इस प्रकार से that he notice, तब उसने नोटिस किया अनदर बॉय को, दूसरे लड़के को, स्टैंडिंग जो कि खड़ा हुआ था, लिटिल डिस्टेंस, डिस्टेंस होता है दूरी पर, जो कि कुछ दूरी पर। तो दूसरे दिन थोड़ी देर लेटा लेटा जब वो आनंद ले रहा था इसी बात का, तो तभी उसको एक अन्य लड़का जो वो दिखाई देता है वहां पर, जो कि थोड़ा दूरी पर खड़ा था और स्टेयरिंग कर रहा था। स्टेयरिंग होता है घूर कर देखना, और उसको घूर कर देख रहा था। तो रणजी यहाँ पर आनंद ले रहा है अपने बाथिंग का, स्विमिंग का, और ये एक दूसरा लड़का जो है वो इसी दौरान जो है वो आ जाता है वहां पर और रणजी को चैलेंज करता है किसी प्रकार से कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो। At him in the rather hostile manner, और बिल्कुल एकदम उसका मैनर जो था वो क्या था, बिल्कुल हॉस्टाइल था। हॉस्टाइल मतलब लड़ाकू प्रवृत्ति, यानी कि गुस्सेल, गुस्सेल मैनर से, यानी कि तरीके से उसने देखा उसकी तरफ। The other boy was a little older than Ranji, दूसरा लड़का जो है वो रणजी से थोड़ा थोड़ा उम्र में क्या लग रहा था, बड़ा लग रहा था, ओल्डर लग रहा था यानी कि, और वो रणजी से थोड़ा टॉलर भी था, टॉलर मतलब लंबा भी था, थिकेस्ट, थिकेस्ट मतलब काफ़ी मोटा ताजा था। रणजी जो है वो दुबले पतले शरीर का था, लेकिन वो लड़का काफ़ी हेल्दी था। विद ए ब्रॉड नोज, उसकी जो नाक जो है वो कैसी थी, ब्रॉड थी, चौड़ी थी, एंड थिक, और काफ़ी मोटी भी थी। रेड लिप्स, उसके होंठ जो है वो काफ़ी लाल थे। He had only just notice Ranji, और उसने नोटिस किया रणजी को। And when Ranji did not say anything, जब रणजी ने उसको कुछ नहीं कहा, एंड अदर कॉल्ड आउट, तब दूसरे वाला लड़का जो है वो काफ़ी देर खड़ा रहता है, लेकिन रणजी कुछ बोलता नहीं है। तो वो कहता है what are you doing here mister, अरे मिस्टर तुम यहाँ क्या कर रहे हो। तो वो रणजी को इस प्रकार से इस बिहेवियर के साथ में बात करता है कि अरे मिस्टर तुम यहाँ क्या कर रहे हो। Ranji was prepare to be friendly, Ranji जो है उसको प्रिपेयर होता है पहले से मन बना लेना, तैयार कर लेना अपने मन को, उसने प्रिपेयर मतलब तैयारी कर रखी थी, उस वो पहले से तैयार था फ्रेंडली नेचर से कि अपने इसको फ्रेंड बना लेंगे, अब कम से कम एक अकेला तैयार था, अब दो आदमी हो गए हैं। तो रणजी पहले से जो है वो प्रिपेयर्ड था फ्रेंडली नेचर के अंदर, वाज टेकन अबैक, तो उसको क्या करना पड़ा, पीछे हटना पड़ा जब उसने इस लहजे में बात करी कि अरे मिस्टर तुम यहाँ क्या कर रहे हो। At that hostility of the others tone, जब उसके दूसरे के अंदर जो हॉस्टिलिटी थी यानी कि जो गुस्सेल स्वभाव था उसका, तो गुस्सेल स्वभाव से भरी हुई जो टोन है उसकी, सुर जो है, टोन मतलब सुर जो है, उससे जब उसने बात की तो उसने उसको अपने आप को थोड़ा बैक कर लिया कि मैं यार इसके साथ में दोस्त नहीं बन सकते। और I am swimming. तो रणजी उसको सीधा सीधा जवाब देता है कि I am swimming, दिख नहीं रहा क्या मैं क्या कर रहा हूँ, स्विमिंग कर रहा हूँ। He replied, उसने उत्तर दिया, why don't you join me, क्या तुम मुझे ज्वाइन क्यों नहीं करते, आ जाओ अपने दोनों तैरेंगे। तो रणजी जो है फिर भी लहजे में थोड़ा मित्रता ला करके बोलता है कि आपको दिख नहीं रहा कि मैं यहाँ स्विमिंग कर रहा हूँ, आओ तुम भी मेरे साथ में स्विमिंग करो। I always swim alone, वो लड़का कहता है कि मैं हमेशा अकेला तैरता हूँ, तुम जैसे के साथ में मैं नहीं तैरता हूँ। Said the other, this is my pool, ये मेरा पूल है। I did not invite you, लेकिन और मैंने तुम्हें, तुम यहाँ क्यों आए हो, मैंने तुम्हें इन्वाइट नहीं किया यहाँ पर। इन्वाइट मतलब आमंत्रित करना। तो ये पूल मेरा है, तुम यहाँ क्यों आए हो, मैंने तुम्हें बुलाया ही नहीं है। The stranger strode up to Ranji. अब स्ट्रेंजर जो है, स्ट्रॉड मतलब होता है लंबे लंबे डग भरना, लंबे लंबे पैर रखते हुए, स्ट्रॉड अप। तो लंबे लंबे पैर भरते हुए जो अजनबी है, स्ट्रेंजर जो है, स्ट्रेंजर मतलब अजनबी जो है, वो लंबे लंबे डग भरते हुए रणजी की तरफ आता है। और वो स्टिल सेट ऑन, और रणजी अभी भी क्या कर रहा था, बैठा था उसी चट्टान के ऊपर, यहाँ पर जो लेटा हुआ है यहीं पर बैठा था, और वो स्ट्रेंजर उसके पास में आ जाता है। The rock, उसी रॉक पर बैठा था, जो planting his body broad feet firmly, और वो आकर के जोर से अपना पैर जो जमीन पर मारता है। प्लांटिंग मतलब गाड़ देना, जोर से पैर जमीन पर मारता है अपने ब्रॉड फीट को, चौड़े पैर को, और फर्मली होता है दृढ़ता से, ऑन the sand, और जमीन के ऊपर, और अपने पैर अकड़ के खड़े करते हुए क्या कहता है, एज दो, और वो ऐसा दिखाना चाहता था कि ऐसा करने से, अकड़ के खड़े होने से या स्टाइल से खड़े होने से क्या होगा, this would settle, settle मतलब व्यवस्थित कर देना, कि मामला जो पूरा व्यवस्थित हो जाएगा, रणजी जो डर के भाग जाएगा, वंस एंड फॉर ऑल, और हमेशा के लिए मामला जो शांत हो जाएगा। और वो फिर क्या बोलता है, don't you know I am a warrior, अरे तुम नहीं जानते क्या मैं एक वॉरियर हूँ। वो लड़का, बड़े वाला लड़का जो अपने आप को कहता है कि मैं क्या हूँ, एक वॉरियर हूँ, एक योद्धा हूँ। वॉरियर मीन्स योद्धा। तुम नहीं जानते मैं एक योद्धा हूँ, बहुत बड़ा पहलवान हूँ, और तुम मेरे से भिड़ने वाले हो। I don't take replies from the villager like you, मुझे इस प्रकार से बातें जो पसंद नहीं है, रिप्लाई जो पसंद नहीं है, तुम मुझे जवाब दे रहे हो, मेरे सामने बोल रहे हो, रिप्लाई मतलब प्रत्युत्तर देना, जवाब देना। तुम जैसे गांव वालों के मुंह लगना मैं पसंद नहीं करता, विलेजर्स के, like you. So you like to fight with the villagers. और रणजी जो है वो काफ़ी देर से मित्रतापूर्ण बातें कर रहा होता है, तो वो थक जाता है और वो कहता है कि so you like to fight with the villagers, अरे तुम क्या सोचते हो, तुम लड़ोगे एक विलेजर के साथ में? सेड रणजी, रणजी ने कहा, well I am not a villager, और सबसे पहले तो ये जान लो कि मैं एक विलेजर नहीं हूँ, मैं क्या हूँ, एक फाइटर हूँ। तो पहला लड़का जो अपने आप को एक वॉरियर कहता है, तो रणजी जो है वो भी घोषणा कर देता है कि भाई मैं भी क्या हूँ, एक फाइटर हूँ। फाइटर मतलब लड़ाकू, यानी कि लड़ने वाला। तो पहले वाला लड़का बोलता है I am a warrior, और रणजी बोलता है I am a fighter. They had reached an impasse, one had said he was warrior, और दोनों जो है एक प्रकार के द्वंद्व के अंदर, इम्पेस के अंदर पड़ जाते हैं। और एक तो कहता है कि मैं वॉरियर हूँ, दूसरा कहता है प्रोक्लेम करना, प्रोक्लेम होता है दावा करना, हिमसेल्फ ए फाइटर। दूसरे वाला कहता है कि मैं दावा करता हूँ कि मैं क्या हूँ, एक फाइटर हूँ।
There was a little else that could be said, और थोड़ा कुछ और भी था जो कहा जा सकता था वहां पर। You understand that I am a warrior, तुम समझ जाओ, तुम्हारे भेजे में बात नहीं आ रही, वो कह रहा है बड़े वाला लड़का, तुम समझ जाओ कि मैं एक वॉरियर हूँ। और ऐसा कहा उस स्ट्रेंजर ने, उस लड़के ने जो वहां पर आया था। और feeling that perhaps this information had not penetrated Ranji's head, और उसने ऐसा फील किया कि मैं बार बार इसको कह रहा हूँ कि मैं एक वॉरियर हूँ, वॉरियर हूँ, लेकिन ये इंफॉर्मेशन जो है, इंफॉर्मेशन मतलब सूचना जो है, पेनेट्रेट नहीं हो रही है। पेनेट्रेट मतलब होता है अंदर घुसना, पेनेट्रेटेड अंदर नहीं घुसी है रंजी के हेड के अंदर, कि रंजी समझ नहीं रहा है ये सामने वाला लड़का जो, क्योंकि वो नाम तो जानता ही नहीं था। तो वो बार बार अपने आप को वॉरियर कहता है कि यार मेरी बात इसके भेजे में क्यों नहीं घुस रही है। I have heard you say it 3 time, तो बार बार वो कहता है कि मैं एक वॉरियर हूँ। You understand that I am a warrior, तो रंजी कहता है I have heard you say it 3 times. अरे भाई बार बार कहने से क्या हो जाएगा, 3 बार तो मैंने सुन लिया कि तुम वॉरियर हो। रिप्लाइड रंजी, रंजी ने कहा then why are you not running away, तुम भागे क्यों नहीं यहाँ से। I am waiting for you to run away. तो रंजी कहता है, वो लड़का रंजी को कहता है कि तुम ऐसा सुन करके भागे क्यों नहीं, बड़े बड़ों के छक्के छूट जाते हैं मेरे से। तो रंजी कहता है मैं तो वेट कर रहा हूँ तुम्हारे भागने का, कि मैं एक फाइटर हूँ और मेरे से डर के तुम भागोगे। तो रंजी जो है वो सामने उसके अड़ जाता है पूरी तरह से, I will have to beat you. और वो लड़का कहता है कि मैं तुम्हें बीट करूंगा, पीटूंगा। सेड the stranger, अजनबी का एज्यूम करते हुए, एज्यूम होता है धारण करना, एज्यूमिंग धारण करते हुए एक वायलेंट एटीट्यूड, वायलेंट होता है हिंसक और एटीट्यूड मीन्स होता है दृष्टिकोण, एक हिंसक दृष्टिकोण धारण करते हुए उस लड़के ने कहा कि भाई मैं तुम्हारे को पीटूंगा। और showing Ranji the palm of his hand, और ऐसा करते हुए अपना मजबूत हाथ जो है उसकी पाम उसको दिखाता है वो रंजी को। I am waiting to see you do it. तो रंजी कहता है चलो देख लेते हैं भाई, मैं भी वेट कर रहा हूँ तुम्हारे को कि तुम ऐसा करके दिखाओ मेरे को। सेड रंजी, रंजी ने कहा you will see me do it. लड़का कहता है कि अरे तुम देख लोगे मेरे को, मैं जल्दी मारने वाला हूँ तेरे को, भाग जाए यहाँ से। सेड the other boy, दूसरे लड़के ने कहा। रंजी वेटेड, लेकिन रंजी जो वहां से हिलता नहीं है और वहां पर वेट करता है कि मार के दिखा पहले तुम। The other boy made a strange hissing sound. अब दूसरा लड़का जो वो उसको क्रोध आ जाता है, स्ट्रेंज मतलब अजीब सी, हिसिंग मतलब नाक से आवाज निकालना या हिस हिस करने वाली हवा की आवाजें निकालता है, साउंड करता है। और दे स्टेयर्ड ईच अदर, और दोनों एक दूसरे की तरफ क्या करते हैं, स्टेयर करते हैं, मतलब घूर के देखते हैं each other in the eye for almost a minute, लगभग एक मिनट तक दोनों एक दूसरे की तरफ देखते रहते हैं और गुस्से से, क्रोध से उनकी नाक जो फड़फड़ाती रहती है। Then the warrior slapped Ranji across the face. तब वो लड़का जो अजनबी लड़का जो अपने आप को वॉरियर कह रहा था वो स्लैप करता है। स्लैप होता है जोर से चांटा मारना, स्लैप मतलब चांटा मारता है रंजी को अक्रॉस the face, अपने उसके फेस के ऊपर, उसके गाल के ऊपर, विद ऑल the force, अपनी पूरी ताकत लगा करे। और he could muster, muster होता है जुटाना, इकट्ठा करना। तो बड़े वाला लड़का अपनी पूरी ताकत जुटा करके इकट्ठा करके और रंजी के जोरदार चांटा जो वो लगा देता है। रंजी जो है वो इस बात से क्या होता है, स्ट्रैगर करता है। स्ट्रैगर मतलब होता है लड़खड़ाना।
रणजी जो वो लड़खड़ा जाता है थोड़ा और फीलिंग क्वाइट, बिल्कुल मतलब क्वाइट मतलब बिल्कुल डिजी मतलब चक्कर आना, और उसको ऐसा लगता है कि उसको चक्कर आ रहे हैं, यानी कि जोर से थप्पड़ मारता है। तो there was thick red fingers marks, और वहाँ पर थिक मतलब मोटे मोटे लाल कलर के फिंगर बन जाते हैं, मार्क्स बन जाते हैं, निशान बन जाते हैं उसके चीक के ऊपर, गाल के ऊपर। तो बड़े वाले लड़के के चांटा मारने के कारण उसके रणजी के चेहरे के ऊपर जो है लाल निशान पड़ जाते हैं गाल के ऊपर। There are you, और देखा तुमने, अब मजा आया तुम्हारे को। एक्सक्लेम्ड होता दावा करना या कहना। The assailant, assailant मतलब होता है प्रहार करने वाला, मारने वाला। तो मारने वाले लड़के ने, बड़े वाले लड़के ने उसको कहा कि अब मजा आया क्या तुम्हारे को चांटा खा करके। Will you be off now, अब तो जाओगे। Will you be off now, off होता जाओगे, अब तो जाओगे तुम। For answer Ranji swung his arm, Ranji जो है उसको भी गुस्सा आ जाता है और वो क्या करता है, स्वंग होता है लहराता, लहरा देना। वो लहराता है अपनी आर्म को, भुजा को, अपनी भुजा को जो पतली सी हाथ होता है उसको जोर से घुमाता है और पुश करता है एक हार्ड, एक कठोर बोनी हड्डी, पतली हड्डियों वाला। फिस्ट होता है मुट्ठी, पतली हड्डियों को मुट्ठी बना करके और अदर फेस, दूसरे के फेस के ऊपर मारता है जोर से। And then they were at each other throats, और इसके बाद दोनों लड़के जो है वो एक दूसरे को थ्रोट से पकड़ लेते हैं। थ्रोट होता है गला। अब जो है वो असली फाइट जो है वो युद्ध शुरू हो जाता है दोनों के बीच में, और दोनों एक दूसरे के गले को पकड़ लेते हैं। स्वेइंग करता है, स्वेइंग होता है झूलना, एक दूसरे के ऊपर से झूलते जाते हैं ऑन the rock, चट्टानों के ऊपर से लुढ़कते जाते हैं, टम्बलिंग करते हैं ऑन the tumbling, tumbling होता है एक दूसरे से टकराना। ऑन the sand, रेत के ऊपर रोलिंग करते हैं, लुढ़कते जाते हैं over and over their legs, उनकी जो लेग्स होती है, जो आर्म्स होती है वो लॉक हो जाती है, एक दूसरे के अंदर फंस जाती है। तो हाथ और पैर जो है एक दूसरे के अंदर लॉक कर लेते हैं, एक दूसरे को हाथों पैरों से पकड़ लेते हैं। और डेस्परेट मतलब होता है एक दूसरे से बिल्कुल प्रयास करना या पकड़ लेना, डेस्परेट। वायलेंट, और वायलेंट मतलब हिंसक, स्ट्रगल मतलब संघर्ष, दोनों के बीच में हिंसक संघर्ष जो हो जाता है। गैस्पिंग मीन्स होता है हाँफना, दोनों हाँफने लग जाते हैं। कर्सिंग मतलब एक दूसरे को कोसते हैं, गालियां देते हैं। क्लोइंग होता है पंजे गाड़ देना, और एंड स्लैपिंग मतलब होता है चांटे लगाना, दोनों चांटे लगाते हैं एक दूसरे के, हाँफ जाते हैं, एक दूसरे को गालियां निकालते हैं, पंजों से हाथों से पकड़ लेते हैं, स्लैपिंग करते हैं, जोर जोर से चांटे मारते हैं एक दूसरे को। They rolled into the shallow of the pool, इस प्रकार से वो रोलिंग करते करते जो सैलो किनारा होता है, सैलो मतलब छिछला, जहां पर पानी कम होता है, तो तालाब के अंदर जहां पर पानी कम होता है वहां पर पहुंच जाते हैं पूल के अंदर। और even in the water the fight continues, और जहां पर यहाँ तक कि जो वाटर है वहां के अंदर पहुंचने के बाद में भी फाइट जो वो कंटिन्यू रहती है। Spluttering and covered with mud, दोनों जो है वो क्या करते हैं, पानी को इधर उधर से स्प्लटरिंग करते हैं, उछालते हैं और कवर हो जाते हैं बिल्कुल मड से, मड मतलब कीचड़ से भर जाते हैं। They groped for each other's head and throat, दोनों जो है वो एक दूसरे को क्या कर लेते हैं, सर्च करते हैं, खोजते हैं। ग्रोप मतलब खोजते हैं एक दूसरे का हेड और थ्रोट, गला और जो हेड है उसको पकड़ लेते हैं। बट आफ्टर, परंतु इसके ठीक बाद जैसे वो पानी में पहुंच जाते हैं तो यहाँ पर जो है वो लड़ाई होती है, देखिए दोनों बीच में। तो ये रंजी है छोटे वाला जो है, ये बड़ा लड़का जो है इसके साथ में ये टक्कर ले लेता है और दोनों मिट्टी के अंदर लड़ते लड़ते और ये पूल जो है इसके अंदर तक यहाँ तक पहुँच जाते हैं और लड़ाई जो है पानी के अंदर भी कंटिन्यू रहते हैं। 5 minute of frenzied unscientific struggle, 5 minute तक दोनों जो है वो अवैज्ञानिक सी दिखने वाले स्ट्रगल जो है वो संघर्ष के अंदर लुढ़कते रहते हैं आपस में, यानी कोई तरीका नहीं है कहाँ मारना है कहाँ नहीं मारना है, तो उसकी फाइट जो है उसको बिल्कुल अनसाइंटिफिक बोला गया है, यानी कि अवैज्ञानिक संघर्ष हुआ। तो कुश्ती के जैसे दांव पेच होते थे, उनका दांव पेच कुछ नहीं था, जो हाथ में आया वहां मार दिया बस। नीदर बॉय, नीदर मतलब दोनों में से कोई नहीं। तो कुछ घंटे की या थोड़ी देर की 5 मिनट की लड़ाई के बाद दोनों लड़कों में से कोई भी इमर्ज होता प्रकट होना, तो लड़ाई के अंदर कोई भी लड़का जो है वो विक्टोरियस बनकर के प्रकट नहीं होता, यानी कि विजेता घोषित नहीं होता। Their bodies having with exhaustion, अब उनके शरीर जो है वो क्या हो गए थे, बिल्कुल एग्जस्टन होता है, बिल्कुल थकान आ गई थी उनके अंदर। They stood up back from each other, अब दोनों जो है वो एक दूसरे को छोड़ देते हैं और दूर हो जाते हैं एक दूसरे से, क्योंकि अब उनके अंदर बिल्कुल जो है वो जितना उनके अंदर हौसला था, ताकत थी, वो पूरी लगा देते हैं वो। Making tremendous effort to speak, अब वो ट्रिमेंडस होता है शानदार, दोनों बहुत अधिक शानदार प्रयास करते हैं, एफर्ट करते हैं, प्रयास करते हैं बोलने का, और इतने हाँफ जाते हैं कि उनके अंदर बोलने का भी सांस नहीं रहता, यानी कि उनके सांस जो है वो फूल जाते हैं। नाउ, तो यहाँ पर वो पहला लड़का जो वो बड़े वाला लड़का है वो बोलता है नाउ अब, तो यहाँ हाँफ जाता है, थोड़ा सांस लेता है और कहता है now do you realise, अब तो तुम्हें पता चला ना। फिर ये फिर से हाँफ जाता है और बोलता है I am a warrior, अब तुम्हें पता चला ना, तो सांस लेते हुए कहता है कि मैं एक योद्धा हूँ। गैस्प्ड the stranger, gasp होता है सांस लेना, हाँफते हुए सांस लेता है जो स्ट्रेंजर है। Do you know I am fighter, तो रंजी जो है वो कहाँ हार मारने वाला है, तो रंजी भी कह देता है कि तुम्हें पता चला ना मैं फाइटर हूँ। Said Ranji with difficulty, Ranji जो है वो भी बड़ी मुश्किल से बोलता है, हाँफते हुए सांस लेता है बीच में और बीच में बोलता है। They gave a moment's consideration to each other, अब दोनों जो है एक क्षण के लिए, एक मिनट के लिए थोड़ा कंसिडरेशन करते हैं। कंसिडर करना मतलब मानना, एक दूसरे को मानने के लिए समय देते हैं और ईच अदर को, आंसर को। And then at the moment of silence, कुछ देर की साइलेंस के बाद में there was only their heavy breathing, तो दोनों ही चुप हो जाते हैं और उनकी केवल उनकी भारी भारी सांस लेने की, ब्रीदिंग मतलब सांस लेने की जो आवाज है वो सुनाई देती है। And the rapid beating of their hearts, rapid मतलब फास्ट, तेज गति से उनके हृदय की बीटिंग मतलब धड़कने की आवाजें जो वो हार्ट की सुनाई देती हैं। तो दोनों हाफ जाते हैं, तेज सांस लेते हैं, उनके हार्ट बीट तेज हो जाती है, तो ये इन आवाज़ों के अलावा बाद में कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। Then you will not leave the pool, अरे तुम इस पूल को नहीं छोड़ोगे। सेड the warrior, warrior जो है वो पहले कहता है कि अरे तुम यहाँ छोड़ने वाले नहीं हो क्या। I will not leave it said Ranji, Ranji कह देता है, घोषणा कर देता है कि भाई मत नहीं छोड़ने वाला हूँ ये।
Then we shall have to continue the fight, अरे तुम इसको नहीं छोड़ोगे तो हमारे को ये फाइट जो वो क्या करनी पड़ेगी, कंटिन्यू करनी पड़ेगी, ये लड़ाई जारी रहेगी, मैं तुम्हें मजा चखा के रहूंगा। The fight said the other, दूसरे वाला कहता है ऑल राइट ठीक है। तो रणजी भी कह देता है ठीक है भाई चलो दोबारा लड़ाई करते हैं, said Ranji. But neither boy moved, लेकिन दोनों में से कोई लड़का जो वो आगे नहीं आता है, यानी कि दोनों के अंदर इतनी हिम्मत नहीं रहती है कि दोनों थक जाते हैं बुरी तरीके से, और दोनों जो है किसी प्रकार की इनिशिएटिव नहीं लेते हैं। इनिशिएटिव होता है पहल करना, तो दोनों में से कोई भी लड़का जो है पहल नहीं करता लड़ाई का। The warrior had an inspiration, और जो वॉरियर लड़का होता है, जो अजनबी लड़का जो आता है बड़े वाला, तो उसके पास में अचानक ही क्या आता है, एक इंस्पायरेशन आता है। इंस्पायरेशन मतलब एक नया विचार, आइडिया आता है उसको। We will continue the fight tomorrow, और वो कहता है कि भाई आज तो लड़ाई चलो ठीक है, आज रहने देते हैं, तेरे को कल दिखाऊंगा, तो कल मजा सिखाऊंगा। He said if you dare, अगर तुम्हारे अंदर इतनी डेयर मतलब हिम्मत, तुम्हारे अंदर इतनी हिम्मत है यहाँ आने की, कम here again tomorrow, तो कल आना, we will continue the fight, कल हम इस लड़ाई को क्या करेंगे, जारी करेंगे, दोबारा से करेंगे, continue the fight. And I will not show you mercy as I have done today, लेकिन मैं तुम्हारे लिए उतनी दया नहीं दिखाऊंगा जितनी आज मैंने दिखाई है। I will come tomorrow said Ranji. Ranji भी कह देता है कि हाँ भाई ठीक है, मर्सी होता है दया, सॉरी मर्सी मतलब दया, तो आज तो मैंने दया दिखा दी तेरे ऊपर थोड़ी, तेरे को छोड़ रहा हूँ, यानी बड़ा वाला लड़का जो आसान दिखाता है उसके ऊपर कि आज तेरे को छोड़ दिया कल नहीं छोड़ूंगा। I will come tomorrow said Ranji. Ranji भी कह देता है कि भाई ठीक है कल आ जाना भाई। I will be ready for you, मैं तुम्हारे लिए तैयार रहूंगा हमेशा, कल आ जाना। They turn from each other then, और दोनों एक दूसरे से मुड़ जाते हैं। And going to their respective rocks, और अपने अपनी जो चट्टाने हैं उनकी तरफ मुड़ जाते हैं। पुट their clothes, अपने अपने कपड़े जो पहन लेते हैं। रेस्पेक्टिव मतलब संबंधित, अपने अपने संबंधित चट्टाने जहाँ पर उन्होंने कपड़े उतारे थे वहां पर पहुंच जाते हैं, अपने कपड़े पहनते हैं। Left forest by different route, और अलग अलग रूट से अपने घर चले जाते हैं। तो इस प्रकार से पहला जो फाइट का जो पहला चरण है वो क्या आता है, ड्रॉ हो जाता है, कोई प्रकार का किसी प्रकार का रिजल्ट जो वो नहीं निकलता है। और रणजीत जो है एक छोटा होने के बावजूद अपने इस फैसले के ऊपर अडिग रहता है कि भाई मैं इस जगह को छोड़कर नहीं जाने वाला हूँ। तो यहाँ तक की कहानी के अंदर हमने पढ़ा कि रणजीत जो है वो किस प्रकार से उस लड़के का सामना करता है, और आगे की जो सेकंड चरण है जहाँ पर उस लड़के ने चैलेंज किया है नेक्स्ट डे के लिए, तो नेक्स्ट डे में रणजीत किस प्रकार से उस लड़के को हराता है और किस प्रकार से उसको अपनी दोस्ती के अंदर बदल देता है, और दोनों किस प्रकार से मिलजुल करके दोस्त बन करके इस पॉन्ड का पूल का मजा लेते हैं, उसको हम पढ़ेंगे वीडियो को नेक्स्ट चैप्टर में। जिसे वीडियो का नेक्स्ट चैप्टर देखने के लिए ऊपर जो आपको आई बटन दिखाई दे रहा है उस आई बटन के ऊपर क्लिक करें और वीडियो का सेकंड पार्ट जरूर देखें। जय हिंद, वंदे मातरम।